हेलो दोस्तों, तो चलिए आज एग की रेसिपी बनाते हैं। उसके लिए हमने क्या किया, कढ़ाई को गर्म किया, दो चम्मच हमने उसमें तेल डाल दिया और तेल को हमने पहले चेक किया कि ये गर्म है या नहीं, और उसमें हमने दो हरी मिर्च कटी हुई डाल दी। वैसे आप ज़्यादा भी डाल सकते हैं। और ये देखिए हमने दो बिग साइज के प्याज को चॉप करके उसमें डाल दिया और इसे हमें उतना ही भूनना है जितने में ये सॉफ्ट हो जाए, इसे ब्राउन नहीं करना है। तो ये देखिए हमारा प्याज भी सॉफ्ट हो गया। तो इसी के साथ इसके ऊपर से हम क्या करेंगे, बस हमें प्याज इतना ही भूनना है। तो इसी पे हमने क्या किया, ये एक बाउल मटर डाल दिया। आप कम ज़्यादा सामान को अपने अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। और ये हमने बिग साइज के दो टमाटर जिसे हमने चॉप किया और उसे डाल दिया। और डालने के बाद में क्या है, इसमें हमने स्वाद के अनुसार नमक डाला, क्योंकि टमाटर के छिलके इतने हार्ड होते हैं कि वो जल्दी गलते नहीं हैं। उसे गलाने के लिए हमें नमक डालने की बहुत ही आवश्यकता होती है। तो ये लीजिए हमने इसमें नमक डाल दिया और अब इसे थोड़ी देर हम चलाएंगे। और चलाते हुए अब इसे ढक के बिल्कुल लो फ्लेम पे इसे सॉफ्ट होने के लिए छोड़ देंगे। और लगभग दो मिनट हो गया तो हमने इसे खोला तो देखा कि हमारा टमाटर तो बहुत ही अच्छे से सॉफ्ट हो गया है, पर अभी मटर अच्छी तरह सॉफ्ट नहीं हुआ है, ये देखने से ही पता चलता है। तो वापस इसे हमने एक से डेढ़ मिनट के लिए फिर से वापस हमने इसे ढक दिया। और ढकने के बाद जब हम खोलने हैं तो देखते हैं टमाटर भी बिल्कुल अच्छी तरह सॉफ्ट हो गया और मटर भी हो गया है। तो पहले हमें मटर को चेक कर लेना है कि क्या रियल में मटर बढ़िया चेक से सॉफ्ट हो गया है। तो ये लीजिए मैं आपको चेक करके भी दिखा देती हूँ। तो देखिए मैं हाथ से चेक कर रही हूँ, आप चम्मच के सहारे करेंगे, अन्यथा आदत नहीं होने से हाथ जल भी सकता है। तो ये लीजिए जब मटर और टमाटर दोनों ही सॉफ्ट हो गया तो ये हमने चार अंडे फोड़ के रखे थे और इस अंडे को हमने इसमें डाल दिया। आप देखेंगे बहुत ही बढ़िया बन के उतरेगा। तो उसी में हमने क्या किया, बिल्कुल टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाला और हाफ उसी में हमने वन पिंच हल्दी डाला, क्योंकि हल्दी तो वो बस हमें डालना है, कोई ज़रूरी नहीं है। और स्वाद के अकॉर्डिंग हमने इसमें लाल मिर्च पाउडर डाल दिया और अब हम इसे अच्छी तरह से मिलाएंगे। नमक डालने के समय ये ध्यान रखेंगे कि नमक हमने टमाटर और मटर के साथ भी डाला था। और उसे चलाते हुए हमें क्या करना, लो फ्लेम पे दो मिनट के लिए ढक देना। जब ढक के आप खोलेंगे तो देखेंगे कि इससे चारों तरफ से हल्का हल्का तेल रिलीज कर हो गया है। जैसे ही ये तेल छोड़ने लगा तो अब इसे भूनेंगे तो ये बहुत ही अच्छी तरह से भुनाएगा। और इसमें दो तीन सामान मैं और डालूंगी सामग्री, जिससे इसका टेस्ट बहुत ही उभर के आएगा और खाने वाले को सोचना पड़ेगा कि ये अंडे की भुर्जी बनी है ना पनीर की भुर्जी बनी है, क्योंकि इसमें से अंडे की बिल्कुल ही थोड़ी सी भी स्मेल नहीं आएगी। तो ये लीजिए, बिल्कुल वन पिंच हमने इसमें गरम मसाला डाला। ज़्यादा गरम मसाला यूज नहीं करना है, अन्यथा वो पूरी ही भुर्जी केवल गरम मसाला की तरह ही लगने लगेगा। तो हमने बहुत थोड़ी सी गरम मसाला डाला और जैसे ये भुन गया तो उसमें हमने हरा धनिया डाल दिया काट के, और ढेर सारा हरा धनिया हमने डाला। और इसी में हमने डाल दिया ये थोड़ी सी कटी हुई स्प्रिंग ओनियन, हरी, चाहे वो हरा धनिया हो या इसमें स्प्रिंग ओनियन हो, आप क्वांटिटी को बढ़ा भी सकते हैं घटा भी सकते हैं, ये आपके ऊपर है। तो ये लीजिए, बहुत ही बढ़िया लजीज सब, बहुत ही बढ़िया ये अंडे का भुर्जी बन के तैयार हो गया। हाँ, ध्यान रखना है, ये डालने के बाद इसे कम से कम हम दो तीन मिनट तक खूब भूनें। जितनी अच्छी तरह से भूनेंगे तेल रिलीज होता जाएगा और ये टेस्ट तैयार। तो ये लीजिए, मैं अब आपको सर्व करके भी दिखाती हूँ। तो ये लीजिए, इस प्रकार आपको हमारी रेसिपी कैसी लगती है आप हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं, और ये बताएं कि आपको ये देख के खाने की इच्छा हो रही है या नहीं। तो ये लीजिए, गर्मा गर्म हमने अंडे के भुर्जी बनाया, साथ में बिल्कुल अच्छी सी चपाती और साथ में धनिए का चटनी भी दे दिया। जो लोग नॉन वेजिटेरियन नहीं हैं उनको मैं सॉरी बोलती हूँ, क्योंकि बहुत सारे लोग हैं जो वेजिटेरियन हैं तो उन्हें ये रेसिपी देख के शायद अच्छी बढ़िया नहीं लगेगा, लेकिन क्या करें, हमें तो बनाना ही है। तो ये लीजिए, आपके लिए तैयार है। Thank you.